हेलो नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अभिसेक और आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेलफुल होने वाली है तो आज की ये वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी भोटर कार्ड में करेक्शन किस प्रकार से कर सकते हैं अपने बीलो एप के जालिए अगर आप एक बीडियो सिर्फ आपके लिए अगर आप नॉर्मल परसंद है तो यह वीडियो से आपको कोई फाइदा नहीं होने वाला है लेकिन आप जानकारी के लिए करना हो सारा कुछ मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा तो इस वीडियो को पूरा जो देखिए तो बहुत तरह का होता है जैसे कि नाम सुधार डेटर बर सुधार एड्रेस में सुधार फोटो में सुधार इस परकार का बहुत सारा है तो एक ही वीडियो में कवर करना ज्यादा मुश्किल हो सकती है कि कुमकि एगर मैं एक वीडियो में कवर करूंगा, तो वीडियो बहुत ज्यादा लंबी बनेगा, इसलिए मैं इस वीडियो में मैं सबसे पहले नाम और फादर नैम, या फिर रिलेशन का नैम, या फिर फोटो, या फिर एड्रेस, ये सारी ज बनाऊंगा जैसे कि एक वीडियो में मैं बना के बताऊंगा कि आप सिर्फ फोटो अप्रेट किस परकास से कर सकते हैं किसी का भी मोबाइल नमर अप्रेट किस परकास से कर सकते हैं नाम सुधार किसप्रकास है कर सकते हैं अ모स्पास है किसफास है कर सकते हैं तो यह सारी अलग-अलग मैं फार्म8 के बारे में अलग-अलग वीडियो बना कि इस चैनल पर डालता जाऊंगा तो इसलिए इस चैनल को सबसक्राइब करके जरूर रख रहे हैं और इस वीडियो में को बताने वाला हूँ कि form 8 जो बेसिक जानकरी है, बारे में इस वीडियो में दूगा Form8 की बारे इस वीडियो पर बने रहे, तो बियो एप को भी इत के बाद को क्या करना है, में पumbles क्या करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं इंटर एप्लिकेंट इपिक नमबर यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ पर आवेदक का आपको बोटर आईडी कार्ड नमबर डाल देना है उसके बादे वीट सेम इपिक या फिर अधर इपिक है इपिक मतलब बोटर आईडी कार्ड नमबर अगर आप अपना ही बोटर आईडी कार्ड में सुधार करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर सेम इपिक पर क्लिक कर देंगे और नीचे ओटमेट्रिक यहाँ पर आपका बोटर आईडी कार्ड नमबर आ जाएगा लेकिन अगर आप Applicant आवेदक है और किसी और का Motor ID Card में सुधार करना चाहते हैं तो उपर में Applicant वाले Option पर यहाँ पर अपना Motor ID Card नमबर डालना है और जिसका Motor ID Card में सुधार करना चाहते हैं तो यहाँ पर Other Epic में आप किलिक करेंगे और जिनका बोटर ID कार्ड में सुधार करना है उनका यहाँ पर बोटर ID कार्ड नमर डालेंगे यहाँ पर यह वाला ओप्सन इसलिए दे आ गया है क्योंकि देख सकते हैं उपर में सिफ्टिंग, रिप्लेस्मेंट या पर PWD में सिफ्ट करना यह सरे चीजें भी इसी वाले ऐप्सन में होगी इसलिए यहाँ पर आवेदक कोई भी हो सकता है जिसका बोटर ID कार्ड में सुधार होना है उसके आलग से आप बोटर ID कार्ड नमर डाल सकते हैं लगिन मैं सिथ-सिधे बात करूँ कि बोटर ID Card जिसका सुधार जाना है और यहां पर जिसका सुधार हो सबस्के यहां पर आपको कुछ आप्सम्से करना हूँ जिसे कि स्वभ्टिंग और रेषसीडेंटι, अगर आपको अपना भौटरा आइडि काड किसी और निरभाचन खेटरं में सिफ्ट करूनाय है तो यह अपने इडिकाड अपने सुधार करवाना है तो आप सेकेंड वाले डिकारण और किलिक कर सकते goaker नियुक है तो यहाँ पर थर्ड वाले option पर क्लिक कर सकते हैं तो इन सभी की में अलग-अलग वीडियो में बना दूंगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए आपको सारा डीटेल मिलते जाएगा तो फिलाल मैं बोटर सब्सक्राइब करना चाहता हूं तो यहां पर सकेंड वाले option पर क्लिक कर लेता हूं इससे आगे option यहां पर पूछे जाएंगे तो आपका वियलो एप अगर आप ऑपन करते हैं तो ध्यान रहे कि आपका location on होना चाहिए तो आपको ओके पर क्लिक कर देता है उसके बाद यहां पर applicant का नाम आ जाएगा यहां पर सबसे पहले सबका एक सेम प्रोसेस है यहां आधार नमर पर क्लिक करके आधार नमर फिल कर देना है उसके बाद mobile नमर पर क्लिक करके यहां पर mobile नमर फिल कर देना है अगर जो applicant उनको personal mobile नमर नहीं है तो नीचे वाले option पर क्लिक करके उनका फादर या मदर का या फिर कोई और डाल सकते हैं इमिल आईडी आप डाल सकते हैं में रिटरी नहीं है उसके बाद आप से बेंट नेक्ट पर किलिक करेंगे से बेंट नेक्ट पर किलिक करने के बाद देख सकते हैं यहां पर सो कर रहा है कि आपने बोटर आईडी कार्ड में सुधार के लिए आवेदन किया है तो सेकेंड वाले ओप्सन पर तिक मार्क दिखा रहा है उसके बाद देख सकते हैं आप फॉर्म 8 में इतना सारा चीज करके जरूर रखरें तो फिल हाल में अभी आपको किसी एक चीज में करकर दिखा देता है यहाँ पर मैं नाम वाल करता हूं नियायां सु keeping your social न सही जो नाम है आपके आधार कार्ड में हैं जो भी आपका को है आप इंटिक रूब रोग रहा जाएगा, जैसे कि मैं यहाँ पर फिल करता हूँ, अब यहाँ पर नीचे में कील्क करेंगे तो ओtomatic translate हो जाएगा, जो भी रही हिंदी में यह लिखा होगा, जो भी सब्ड सही होगा उसको आपको टैप करना है अपको हिंदी में कोई भी स्लयाट कर सकते हैं तो आपको वह डुकमेंट लीवूल करके यहाँ पर फाईल किलिक करके आप अपोट ना किलिक कर सकते हैं चैजिक हैं पिंग फाईल भी आप फाईल कर सकते हैं पीडियाफ फाईल तो THERRD वादा NUMBER आपको किलिक कर लेना है, डli markets upload करने के बार Esteved and next पर आपको किलिक करना है, लेकिन अगर आप नाम सुधार नहीं करना चार्त हैं, देखिए मैं अंटिक कर दिया हैं, तो यहाँ आप नीचे में कुछ नहीं आ रहा है, अगर आप जैनिनस उदार करना चाहते हैं तो उसमें में टिक मर्ग लगाता हूं यहाँ पहर देख सकते हैं तो जैनिस select करके नीचे में choice file पे आपको click करके upload कर लेना है उसी प्रकास relation type में आपको change करना है तो यहाँ पर relation type देख सकते हैं या अगर किसी का गलती से फादर के जगा husband हो गया है या पर husband के जगा फादर हो गया है तो आप change कर सकते हैं और related document आप select करके upload कर सकते हैं उसी तरह से यह सारा काम करता है नेकिन जो mobile number वाला option है अगर आप यहाँ पर tap करते हैं तो आपको यहाँ पर simply mobile number type कर देना है और save and next पर click कर देना है यहाँ पर आपको next करके upload करना है अब इतनी सारी option आपको दिखाई दे रही है आप कोई सा भी option यहाँ पर click करते हैं जो procedure होगी यहाँ पर आपको मैंने बता दिया उसके बास save and next करने के बार यह कोई सा भी option पर आप click करके save and next करते हैं एक ही आपको format मिलेगा इसके बार जो कि मैं बता देना चाहता हूं जिसे कि मैं मालेजे फोटो अपडेट करना चाहता हूं तो मैंने फोटो पर click कर लिया च्वाइस फाइल पर click करके मैं फोटो सबसे पहले update कर लेता हूं कि देखिए save and next पर click करते हैं यहां पर कुछ नहीं करना होगा आपको यहां पर प्लेस में आपको सीटी का नाम डाल सकते हैं अपने पंचायट का नाम डाल सकते हैं या आपका एरिया जो भी परता है वहां पर आपका एरिया का नाम डाल सकते हैं यहां पर अपने डिस्ट् पर आपका सारा डीटेल आजाएगा जैतने डीटेल आपने पिइल किया है और कुछ नहीं करना है document बेखर अपने ϋब्सक्न करते हैं तो आपको लोगन नमर बोल सकते हैं यह आपको सकते हैं नमर बोल सकते हैं इसको आपको screenshot कर लेना है सबसे पहले उसके बाद आपको जो BLO रेजिस्टर आपने बनाए हुआ है उसमें जो आप record maintain करते हैं form 678 का उसमें आपको applicant का नाम और मुझे का mobile number apply date और ये acknowledgement number वहाँ पर लिख लेना है ताकि बाद में कोई दिक्ट ना हो वहाँ ok पर click करते ही यहाँ पर home page पर आ जाएगा उसके बाद फिर से आपको forms पर click करना है यहाँ पर सबसे नीचे देख सकते हैं track application का option आ रहा है यहाँ पर click कर देंगे और आप अपना जो आपको अपको acknowledgement number मिला है उसको आप यहाँ पर फिल करके track status पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना status यहाँ पर दिखाई देगा सबसे पहले form submitted हुआ है उसके बादे यहाँ पर बीलो आसाइंड का option मिलेगा जैसे यह बीलो आसाइंड वाले option पर जाएगा आपको बीलो एप भी आ जाएगा तो आपको checklist verification वाले option पर क्लिक करके आपको checklist verification कर लेना है और अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो के नीचे description box में आपको link मिल जाएगा मैंने बताया हुआ है कि किस प्रकार से आप checklist verification कर सकते हैं तो आपको कर लेना है checklist verification उसके बाद यहाँ पर और final में accept हो जाएगा आपका application और आपका जो बोटर ID कार्ड है बाइपोस्ट एप्लिकेंट का जो बोटर ID कार्ड है बाइपोस्ट उसको भेडिया जाएगा तो मुझे आसा है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आई होगी आपके लिए वीडियो जरूर helpful रही होगी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो यह वीडियो आप दूसरे वीयलो के साथ जरूर सेयर करें ताकि उनके प्रोब्लम का भी solution हो सके और अगर आप इस चैनल पर नहीं आये हैं तो इस चैनल को subscribe जरूर करें ताकि मेरी आने वाले वीडियो की notification आपको सब से पहले मिलती हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थाइंक यू